हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing है। आज की वीडियो को एंड तक देखिएगा, ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है आपने। स्किप करेंगे काफ़ी कुछ मिस कर देंगे, तो उससे अच्छा ये है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज मैं आपको बहुत सारी कुछ अजीब और अच्छी से ट्रिक्स बताने वाला हूँ। हो सकता है माइट भी आपको इनके बारे में पता हो, लेकिन ये उन लोगों के लिए है जो बिगनर्स हैं, जो ज़्यादा एज के हैं, जिनको ज़्यादा कुछ पता नहीं होता है। ओके दोस्तों, तो दोस्तों आपको पता है क्या होता है कि आपके पास अननेसेसरी नोटिफिकेशन आने लग जाती है। वो रीज़न होता है आप क्रोम खोलते हैं, वहाँ पे जैसे ही खोलते हैं क्रोम खोलते हैं फिर कोई भी ब्राउज़र खोलते हैं, वहाँ पे एक ऑप्शन आता है पुश नोटिफिकेशन का। पुश नोटिफिकेशन क्या होता है दोस्तों, वहाँ पे जैसे ही आप पुश नोटिफिकेशन, वहाँ पे एक ऑप्शन आता है, पॉपअप आता है अलाउ का, ब्लॉक का। आप ब्लॉक कर देंगे पुश नोटिफिकेशन नहीं आएगी, अलाउ कर देंगे पुश नोटिफिकेशन आएगी जो आपके फ़ोन में आती है। ओके दोस्तों, जो आपके फ़ोन को पूरी तरीके से कवर कर लेती है। अब दोस्तों इसको आप बिल्कुल नहीं हटा सकते जब तक आप अपने फ़ोन में जाके सेटिंग को वहाँ से चेंज नहीं करेंगे। ओके दोस्तों, अब जो फ़ोन की सेटिंग होगी दोस्तों, उस फ़ोन की सेटिंग से आप उस क्रोम की नोटिफिकेशन को चेंज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, नोटिफिकेशन नहीं आएगी। अब दोस्तों आप चाहते हैं कि क्रोम से नोटिफिकेशन नहीं आए तो आप वहाँ पे कैशे क्लियर कर सकते हैं क्रोम पे जाके। ओके दोस्तों, तो क्रोम पे जाके कैसे क्या करना होता है मैं आपको बता देता हूँ। आपको क्या करना है, आपने हिस्ट्री हटा देनी है। हिस्ट्री अगर आप जाएंगे यहाँ पे जाकर हिस्ट्री का ऑप्शन आपको मिल जाता है। आप हिस्ट्री टाइम टू टाइम हटाते रहिए। क्लियर ब्राउजिंग डेटा, यहाँ पे जाके आप ब्राउजिंग डेटा को डिलीट कर दीजिए। तो आपने अगर किसी को पुश नोटिफिकेशन के लिए अलाउ किया है तो वो यहाँ पे नहीं आएगी। एक ऑप्शन है ये। ओके दोस्तों, अब दोस्तों बात करते हैं एक ऐसा ऑप्शन जिसकी मदद से, जो फ़ोन का एक ऑप्शन है जहाँ से आप हर किसी जितनी भी ऐप है सबसे आप नोटिफिकेशन को डिसेबल कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में अलग-अलग तरीके से यूआई आती है, तो आपको ये देख लेना है किस तरीके से आ रहा है आपके में। ओके दोस्तों, यहाँ पे जाके आपको ऐप सर्च करनी है। ओके दोस्तों, ऐप सर्च करेंगे, यहाँ पे आपको देख लीजिए मेरे में मैनेज ऐप्स का ऑप्शन आ रहा है, तो आप मैनेज ऐप्स के ऑप्शन में जाइएगा। एक होता है system app setting, system app setting में ना जाके मैनेज ऐप्स में जाना होगा आपको। ओके दोस्तों, यहाँ पे आपके फ़ोन की सारी ऐप्स आपको देखने को मिल जाती हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे चाहे तो आप उनको अपडेट कर सकते हैं, अनइंस्टॉल कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं, या फिर परमिशन वगैरह चेक कर सकते हैं आपने किस ऐप को कितनी परमिशन और दे रखी है। ओके दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे जैसा कि क्रोम है, मैं क्रोम पे जाऊँगा, यहाँ पे मुझे ऑप्शन दिख जाता है स्टोरेज का 1.7। यहाँ पे जाके एक सेटिंग ये भी है, आप यहाँ से इसको स्टोरेज को यहाँ से बिल्कुल ख़त्म कर सकते हैं। ओके दोस्तों, क्रोम की डाउनलोड अगर देखा जाए तो क्रोम होता है 50 एम बी के आसपास का, लेकिन अभी इसने मेरे मोबाइल में 1.7 जी बी का स्टोरेज कवर अप कर रखा है। यहाँ से जाके मैं इसे कर सकता हूँ क्लियर डेटा, नीचे ऑप्शन है। ओके दोस्तों, ये इससे एक आपका इंटरनल स्टोरेज जो है वो भी बढ़ जाएगा। परमिशन चेक कर सकते हैं कि मैंने कौन-कौन सी परमिशन दे रखी है। कैमरा की दे रखी है, लोकेशन की दे रखी है, माइक्रोफोन की दे रखी है, स्टोरेज की दे रखी है। इनको मैं यहाँ से डिसेबल कर सकता हूँ in case if I want. Okay दोस्तों, बस अब बात करते हैं और क्या-क्या कर सकते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन है नोटिफिकेशन का। नोटिफिकेशन में जैसे ही जाएंगे शो नोटिफिकेशन के ऑप्शन को ऑफ कर दीजिएगा। ओके दोस्तों, अब नोटिफिकेशन आपके पास नहीं आएगी। ओके दोस्तों, यहाँ पे जाके आप बहुत कुछ चीज़ें चेक कर सकते हैं। ब्राउज़र से रिलेटेड क्या-क्या है, ब्राउज़र से रिलेटेड यहाँ पे शो नोटिफिकेशन आनी चाहिए कि नहीं, इसे भी यहाँ से बंद कर देंगे। ओके दोस्तों, और कंप्लीट डाउनलोड वगैरह की अगर नोटिफिकेशन आनी चाहिए कि नहीं, वो भी आप यहाँ से बंद कर सकते हैं। ओके दोस्तों, content suggestion, active download, incognito mode, इन सब की नोटिफिकेशन आनी चाहिए कि नहीं, ये सबको भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो देखिएगा एक बार यूज़ करके आपको मज़ा आएगा अगर आप इसे यूज़ करेंगे तो। इस सेटिंग को यूज़ करके आप काफ़ी कुछ यहाँ से डिसेबल कर पाएंगे। ओके दोस्तों, तो यूज़ कीजिएगा, मज़ा आएगा। ओके दोस्तों, समझ में आ गया होगा किस तरीके से नोटिफिकेशन आप डिसेबल कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है समझ में आया होगा किस तरीके से आप नोटिफिकेशन ईजिली डिसेबल कर सकते हैं आपके फ़ोन में आने वाली। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।